Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, Doctor बनना मुश्किल नहीं, आसान है। लेकिन कैसे, ये कैसे संभव है, ये आसान कैसे है? ये सारा संभव है मेहनत से। देखो, अभी आपके पास में नीट की एग्जाम के लिए 130 डेज का समय शेष बचा है, यानी कि चार महीने में आपने मेहनत करके Doctor बनना है। तो सबसे बड़ा सवाल तो ये उठता है कि क्या चार महीने में मेहनत करके Doctor बना जा सकता है? मैं आपको यहां पर बोलूंगा, डेफिनेटली आप Doctor बन सकते हैं चार महीने अच्छी मेहनत करके। ये मैं आपको इसलिए बोल रहा हूं कॉन्फिडेंस के साथ, क्योंकि ये मैंने प्रीवियस ईयर में स्टूडेंट को इन्हीं चार महीने में मेहनत करके Doctor बनते देखा है। मैंने भी ऐसे बहुत सारे डॉक्टर्स का admission करवाया है, ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट का admission करवाया है जो इन्हीं चार महीनों में मेहनत करके Doctor बन गए हो। तो आप भी बन सकते हैं, ये बिल्कुल सच है। चार महीने में आप अच्छी मेहनत करेंगे तो आप Doctor जरूर बनेंगे। देखो, दो तरह के स्टूडेंट होते हैं। एक होते हैं जो सिर्फ प्लानिंग ही करते रहते हैं, मेहनत नहीं करते हैं। तो मैं उन स्टूडेंट के लिए बोलूंगा कि वो अपना अलग स्ट्रीम चेंज कर लें, अपना अलग एक नीट को छोड़ करके एक अलग रास्ता अपना लें। और बहुत से कंपटीशन एग्जाम होते हैं, वो एग्जाम देके आप अपना करियर बना लें। प्लानिंग का मतलब कि वो प्लानिंग करते रहते हैं, मैं अभी जनवरी से पढ़ूंगा, पांच सात दिन पढ़ते हैं, अभी मैं फरवरी से पढ़ूंगा, मार्च से पढ़ूंगा, और ऐसे करते करते नीट का एग्जाम आ जाता है और वो न तो मेहनत करते हैं और न Doctor बन पाते हैं। लेकिन दूसरे टाइप के स्टूडेंट वो होते हैं जो मेहनत करते हैं, काफी सारे मेहनत करते हैं और वो Doctor बनते भी हैं। और इनमें कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो काफी मेहनत करते हैं, उसके बावजूद भी टेस्ट सीरीज वगैरह में जो मेन एग्जाम है उसमें मार्क्स कम आते हैं, तो उनको हताश होने की जरूरत नहीं है। मेहनत करेंगे अवश्य सफल होंगे। इसके लिए एक पॉजिटिविटी होनी चाहिए कि मैं Doctor बनूंगा, मैं 2024 में जरूर Doctor बनूंगा, मेरा 2024 में सिलेक्शन जरूर होगा। और आप ये वर्ड्स हैं अपने स्टडी टेबल पर लिख के रख लीजिए, ताकि हर समय आपके दिमाग में यही आए। Doctor बनेंगे तो इसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी, तो आप ये लिख लें, मैं मेहनत करूंगा और Doctor बनूंगा, ताकि आपके दिमाग में हर समय यही रहे कि मेहनत तो करनी ही है और आप मेहनत करेंगे भी। अभी इसके लिए मेहनत के साथ साथ आपके पास में एक होना चाहिए, सबसे पहले पॉजिटिविटी होनी चाहिए। पॉजिटिविटी होनी चाहिए कि मेहनत करूंगा तो Doctor जरूर बनूंगा, ऐसी कोई ताकत नहीं जो Doctor बनने से रोक सके। मेहनत करूंगा तो Doctor जरूर बनूंगा। तो आपके अंदर ये एक सकारात्मक सोच होनी चाहिए आपकी ये सकारात्मक सोच होनी चाहिए कि मैं Doctor बनूँगा, किसी भी कंडीशन में मैं Doctor बनूँगा और NEET 2024 में मेरा सिलेक्शन होगा। दूसरा, दूसरी चीज, आपके अंदर इसके लिए जज्बा होना चाहिए, इसके लिए जज्बा होना चाहिए कि मैं Doctor बनूँगा तो इसके लिए मेहनत करूँगा और मेहनत करूँगा तभी मैं Doctor बन पाऊँगा। तीसरी चीज, तीसरी चीज सबसे बड़ी चीज ये है कि आप स्टडी करते समय टेंशन फ्री होकर के स्टडी करें। टेंशन फ्री होकर के स्टडी करेंगे तो ही आपकी स्टडी इफेक्टिव होगी, नहीं तो आप टेंशन में रहेंगे, मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, क्या होगा क्या नहीं होगा। तो इस प्रकार से अगर आप टेंशन में रहेंगे तो स्टडी नहीं कर पाएँगे। तो आपको ये तीन चीजों का ध्यान रखना है। सबसे पहले आप पॉजिटिव रहें, ये सोच के चलें, हर समय ये मान के चलें कि मैं Doctor जरूर बनूँगा। दुनिया में ऐसी कोई चीज नहीं है जो नहीं हो पाती, असंभव चीज का कोई नाम नहीं है, असंभव है ही नहीं कहीं। असंभव संभव होगा जब आप मेहनत करेंगे, जरूर Doctor बनेंगे आप। दूसरी चीज, आपके अंदर इस चीज का जज्बा होना चाहिए, मेहनत करने का जज्बा होना चाहिए कि मैं मेहनत करूँगा। तीसरा, आप टेंशन तो बिल्कुल छोड़ दें, टेंशन करके भी कोई फायदा नहीं है। आप मान लो 24 घंटे इस टेंशन में रहेंगे, मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, तो उससे आपका नुकसान ही है, उससे फायदा कोई नहीं है। तो आप जब भी स्टडी करें, आप टेंशन फ्री होके स्टडी करें। अब स्टडी करने के लिए जो मेन पॉइंट्स है वो मैं आपको यहाँ बता देता हूँ। मेन पॉइंट्स का मतलब ये है कि आप स्टडी कर रहे हैं तो सबसे पहले आपने स्टडी कैसे करनी है, ये आप स्टडी किस तरीके से करनी है, क्योंकि आप स्टडी काफी स्टडी करेंगे उसके बावजूद भी सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, मेहनत करने के बावजूद भी सिलेक्शन नहीं होता। तो इसके लिए आपको एक प्लानिंग के साथ में स्टडी करनी है। तो स्टडी के लिए सबसे पहले जरूरी है टाइम टेबल। सबसे पहले जरूरी है टाइम टेबल। टाइम टेबल के अकॉर्डिंग आपको स्टडी करनी है, ये बहुत ही जरूरी है। यानी कि आप टाइम टेबल के अकॉर्डिंग स्टडी करेंगे तो आपकी कंटिन्यूटी रहेगी, आप हमेशा अपने टाइम से पढ़ते रहेंगे, टाइम के साथ खाना है आपको, टाइम से सोना है, टाइम से स्टडी करनी है। तो टाइम टेबल आप एक अवश्य सेट करें। आपके पास टाइम टेबल सेट करने के लिए आप अपने हिसाब से इस प्रकार से सेट करें कि जैसे आपका कोचिंग का टाइम है, आप कोचिंग की इतनी बजे से इतने बजे क्लासें लेते हैं, इतने बजे से इतने बजे तक आपको ये सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, इतने बजे से इतने बजे तक आपको खाना खाना है, इतने बजे से इतने बजे तक आपको सोना है। तो ये आप इसमें अपने टाइम टेबल में प्रॉपर मेंशन करके रखें। इसमें तीनों सब्जेक्ट्स को प्रॉपर टाइम दें, डिस्ट्रीब्यूट, इक्वल डिस्ट्रीब्यूट करें उनको, इक्वल टाइम दें चारों सब्जेक्ट को। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के लिए बोटनी और जूलॉजी को भी उसी प्रकार से टाइम दें।
जो आप टाइम टेबल सेट कर रहे हैं उसमें आप ध्यान रखें कि आपकी कम से कम जो स्टडी हो पर डे वो 14 हावर्स आप जरूर कवर करें। 14 हावर्स स्टडी आप डेली करें और इन 14 हावर्स स्टडी के साथ साथ आप 6 हावर्स की नींद अवश्य लें, यानी कि 6 हावर्स की नींद आपको बहुत ही जरूरी है, तभी आप स्टडी कर पाएंगे। टाइम टेबल बनाते समय इन दो चीजों का आपको ध्यान रखना है, यानी कि 6 हावर्स की स्टडी आप सॉरी नींद जरूर लें और 14 हावर्स की स्टडी आप पर डे जरूर करें। 14 हावर्स, इसमें आपके कोचिंग के हावर्स भी आ गए और इसके अलावा कोचिंग के अलावा जो आप घर पर स्टडी कर रहे हैं, हॉस्टल में स्टडी कर रहे हैं, तो आप ध्यान रखें कि 14 हावर्स आपकी डेली स्टडी होनी ही चाहिए और चारों सब्जेक्ट को इक्वल टाइम दें। जिस सब्जेक्ट्स में आपको प्रॉब्लम आ रही है उसके लिए आप थोड़ा सा समय बचा कर रख लें, उसको आप एक्स्ट्रा टाइम दें उस समय को। तीसरी चीज, आप इसमें जब टाइम टेबल बना रहे हैं तो एक थोड़ा सा खाने का समय जो है वो इस प्रकार से रखें कि आपको जैसे नींद वगैरह से परेशानी हो रही है या फिर अदर डिस्ट्रैक्शंस हो रहे हैं, तो इस हिसाब से आप अपने खाने पीने का समय सेट करें ताकि आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम न हो, उसमें आपको स्टडी इफेक्ट न हो इसके चलते आपकी। तो ये भी आपने ध्यान रखना है इसमें। अब आपका ये हो गया, इसके बाद टाइम टेबल आपका एक सेट हो गया, उसी टाइम टेबल के अकॉर्डिंग आपने पढ़ना है, खाना खाना है, सोना है, फ्रेश होना है, सारा काम टाइम टेबल के अकॉर्डिंग ही करना है। टाइम टेबल के अकॉर्डिंग आप काम करेंगे तो आपकी स्टडी कंटिन्यू बनी रहेगी। आपके जो ऐसा नहीं होगा कि ये सब्जेक्ट कल पढ़ लेंगे, ये परसों पढ़ लेंगे, आज इतना रेस्ट कर लेते हैं, वो नहीं होगा। अगर आप एक बार एक टाइम टेबल सेट करेंगे, उसके अकॉर्डिंग पढ़ते रहेंगे तो आप डेली फोर्टीन आवर्स पढ़ पाएंगे। आप फोर्टीन आवर्स, मैं 14 आवर्स से अगर आपकी कैपेसिटी ज्यादा है तो आप 14 आवर्स से ज्यादा भी पढ़ सकते हैं, 15 आवर्स, 16 आवर्स भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि 16 आवर्स वाले भी मेरे पास ऐसे उदाहरण है, ऐसे बच्चे हैं जो पढ़ते हैं डेली 16 आवर्स पढ़ते हैं वो, ऐसे मेरे पास एग्जाम्पल हैं। तो ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि इस वीडियो में आप लोग कमेंट्स भी करेंगे कि क्या 16 आवर्स कैसे पढ़ाई हो सकती है, आप ऐसे कैसे बोल सकते हैं। तो मैं इसलिए बोल रहा हूं कि ऐसे बच्चों के बीच में मैं रह रहा हूं, मेरे को पता है कि पढ़ते हैं स्टूडेंट 16 आवर्स तैयारी कर रहे हैं। तो इन बातों को आप टाइम टेबल में कवर करें। तीसरी चीज, आपका जो सिलेबस है, आपका सिलेबस है वो कवर हो जाना चाहिए।
फरवरी एंड तक। फरवरी एंड तक आप सिलेबस को कवर कर लें ताकि मार्च और अप्रैल में आप टेस्ट सीरीज की प्रैक्टिस कर सकें। टेस्ट सीरीज की प्रैक्टिस करना बहुत ही जरूरी है और इसी में अभी साथ-साथ आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करनी है। जितनी ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपको बेनिफिट होगा, एग्जाम में कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए आप ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं, ऑफलाइन टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन भी करें तो भी आप ऑनलाइन में आप कोशिश करें कि ऑनलाइन न करके अगर ऑफलाइन भी कर रहे हैं तो उसका प्रिंट लेके लेकर के ओमार की फिल करने की प्रैक्टिस ज्यादा से ज्यादा करें ताकि आपको एग्जाम में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं हो, आपकी ओमार की प्रैक्टिस भी हो जाए। क्योंकि ऑनलाइन में आपकी ओमार की प्रैक्टिस इतनी होगी नहीं, तो ऑफलाइन में आप क्वेश्चन पेपर या टेस्ट सीरीज जो भी ले रहे हैं उसको प्रिंट करके आप फिर उसकी ओमार की प्रैक्टिस आप जरूर करें, क्योंकि ये बहुत ही जरूरी है। और उसमें आप एक टाइम सेट करके रखें कि इतने मिनट्स में मेरे को ओमार फिल करनी है, पहले मेरे को बायो सॉल्व करनी है, फिर केमिस्ट्री सॉल्व करनी है, फिर फिजिक्स सॉल्व करनी है। इन बातों का सबको आपको पता भी है। मैं तो आपको एक रिवाइज करने के लिए ये बता रहा हूँ कि आपको किस प्रकार से अटेम्प्ट करना है। आपने ओमार फिल के लिए भी समय रखना है, लास्ट में क्वेश्चन पेपर पर टिक करना है। तो इस प्रकार से आपने पहले भी एग्जाम दिए होंगे तो इसकी प्रैक्टिस कर लें तो और भी बेटर रहेगा आपके लिए। तो ऑफलाइन की जितनी ज्यादा हो सके ऑफलाइन की प्रैक्टिस करें तो वो सबसे बेटर रहेगा। तीसरी बात यह है, चौथी बात, बार बार तीसरी बात पर आ रहा हूं मैं, चौथी बात यह है कि आपको रिवीजन के लिए भी टाइम रखना है। मेरा कहने का मतलब मैंने आपको बताया फरवरी एंड तक आपका course कंप्लीट हो जाना चाहिए। अगर आपका जनवरी में हो जाता है, इवन आपका course अभी तक कंप्लीट हो गया है, तो आप रिवीजन के लिए समय दें इसमें, क्योंकि रिवीजन बहुत ही जरूरी है। हर एक स्टूडेंट कितना ही माइंडेड स्टूडेंट हो, कितना ही माइंडेड स्टूडेंट हो, वो क्या होता है, भूल जाता है। नीट का इतना लंबा सिलेबस है कि हर एक स्टूडेंट भूल जाता है। जो टॉपर होते हैं वो भी भूलते हैं, जिन्होंने टॉप किया है नीट के प्रीवियस ईयर एग्जाम में वो भी भूलते हैं, क्योंकि भूलना तो स्वाभाविक है, एक बार सब कुछ याद तो रहता नहीं है। तो रिवीजन बहुत जरूरी है, जितनी बार आप रिवीजन कर सकें, आप एक बार, दो बार, तीन बार तो रिवीजन अवश्य करें पूरे सिलेबस का, ताकि आपको एक कॉन्फिडेंस भी आ जाए और आप एग्जाम में भी अच्छा अटेम्प्ट कर सकें उसमें। तो ये सारी चीजें आपने रिवीजन का भी ध्यान रखना है इसमें। इसके बाद दूसरी चीज जो मेन बात है वो ये है कि आपको एनसीईआरटी फॉलो करना है, पूरा का पूरा आपको एनसीईआरटी फॉलो करना है। पिछली बार भी हमने हर साल देखते आ रहे हैं कि जो नीट का सिलेबस है, नीट का जो पेपर है, वो पूरा का पूरा एनसीईआरटी बेस्ड होता है, तो आपको एनसीईआरटी फॉलो करना है। लास्ट में एक बड़ी बात यह है कि आपको इन चार महीने में आपके सारे रिक्रिएशंस जितने भी हैं, जितने भी आपके मनोरंजन हैं, ये आपने अभी इन चार महीनों में छोड़ देना है। बिल्कुल जो आपके सामाजिक कार्य हैं, जो सामाजिक जो फंक्शंस वगैरह हैं, उनको आपने बिल्कुल भी इन चार महीनों के लिए त्याग कर देना है। आपके पास में आगे बहुत समय बचेगा ये सारी चीजें करने के लिए, रिक्रिएशन मनोरंजन करने के लिए ये बहुत समय मिलेगा आपके पास। तो इन चार महीनों में भूल जाओ इनको, एक ही लक्ष्य रखो, मेरे को मेहनत करना है, Doctor बनना है, मैं Doctor अवश्य बनूंगा। बाकी सारे के सारे फंक्शंस हैं, जितने भी जितने भी आपके रिक्रिएशन हैं, टीवी वगैरह है, मोबाइल वगैरह है, इनको आप बिल्कुल चार महीने के लिए साइड में रख दो। आप ये दिमाग में बैठा लो कि मेरे पास इन चार महीने के बाद में इनको यूज करने के लिए बाकी समय तो पड़ा है, इनके बाद में मैं क्या करूंगा। जब सिलेक्शन हो जाएगा, नीट में सिलेक्शन हो जाएगा, तो उसके बाद में यही देखना है, medical college में admission भी हो जाएगा, तब भी आपके पास में समय है, तब भी आप रिक्रिएशन के लिए आपको काफी समय मिलेगा। आपको इन चार महीने में ये त्यागना ही पड़ेगा। और सबसे बड़ी चीज मैं आपको बताऊं स्टूडेंट के लिए सबसे बड़ा डिस्ट्रक्शन है वो है मोबाइल। मोबाइल में आपने थोड़ी देर के लिए कुछ भी देखा है तो आप जब स्टडी करने लगोगे तो वही बात आपके दिमाग में घूमने लगेगी। तो मोबाइल को तो आप बिल्कुल छोड़ दो, मोबाइल को इतना ही यूज करो ताकि आपकी स्टडी में हेल्प हो सके। उससे किसी दोस्त से कुछ पूछना है स्टडी के बारे में, किसी टीचर से कुछ पूछना है, तो आप उसी समय इस मोबाइल का यूज करो। बाकी अपडेट्स के लिए अपने पेरेंट्स वगैरह को बोल के रख दो, या फिर आप अगर 10-5 मिनट के लिए कुछ अपडेट्स देखना चाहें कि application form स्टार्ट हुए नहीं हुए हैं, तो इस प्रकार के अपडेट के लिए आप ये देख सकते हैं। बाकी आप इनको आपको छोड़ना ही पड़ेगा। मोबाइल आपके लिए सबसे बड़ा नुकसानदायक है, यही आपको नीट की एग्जाम में सिलेक्शन रोक सकता है, इसलिए मोबाइल आपने बिल्कुल भी काम में नहीं लेना है। तो ये छोटी-छोटी सी जो बातें मैंने आपको इस वीडियो में बताई है, ये अगर देखा जाए तो बहुत बड़ी बातें हैं, और बड़ी बातें हैं तो Doctor बनाने में काफी हेल्प करती हैं ये। तो बाकी अपडेट्स के साथ, बाकी जानकारी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक इस वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे नए वीडियो में नई सोच के साथ में, आपको एक नई गाइडेंस के साथ में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।